वंशलोचन बांस के पेड़ की एक किस्म से बनता है। दरअसल ये बांस का एक तना होता है जो कुछ पत्तियों के साथ बाहर से सख्त और अंदर से नरम होता है। वंशलोचन या फिर तबाशीर दिखने में एक सफ़ेद पदार्थ की तरह होता है जो मुख्य रूप से सिलिका और पानी से बना होता है, जिसमें चूने और पोटास के निशान होते हैं, जो कि बांस की कुछ प्रजातियों से निकलता है। दोस्तों, वंशलोचन का कोई स्वाद नहीं होता, लेकिन ये जीभ पर लगते ही पानी सोख लेता है। साथ ही दोस्तों, ये गंधहीन होता है और इसकी सेल्फ लाइफ एक वर्ष से अधिक होती है, यानी कि एक वर्ष तक आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, वंशलोचन की खास बात यह है कि ये औषधीय गुणों से भरपूर होता है और बड़े से लेकर बच्चों तक दोस्तों सबके लिए फ़ायदेमंद होता है। वंशलोचन के बहुत सारे फ़ायदे और उपयोग के बारे में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों हमारे साथ वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिए। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल knowledge sathi पर। दोस्तों, वंशलोचन की खास बात यह है कि इसमें सिलिकॉन डाइऑक्साइड जो कि हड्डियों, जोड़ों, टेंडन और दोस्तों त्वचा के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। वंशलोचन के सेवन से शरीर के ऊतकों का पूरी तरह से विकास हो पाता है। आयुर्वेद की माने तो ये इम्यूनोमॉड्यूलेटर की तरह काम करता है, जो इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाने का काम करता है। इस तरह से दोस्तों ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, मौसमी बीमारियों से हमें बचाने में भी मदद करता है। साथ ही इसमें कुछ खास मेडिसिनल गुण भी होते हैं, जैसे कि दोस्तों इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको देखने को मिलता है, ये आयरन से भरपूर होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करता है, एंटासिड होता है दोस्तों। गठिया के ट्रीटमेंट में दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग लाया जाता है, एंटीबैक्टीरियल होता है और एंटी गाउट होता है दोस्तों ये। अगर दोस्तों हम इसके कुछ फ़ायदों की बात करें तो इसके कई सारे फ़ायदे दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करता है। वंशलोचन में कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है जो कि हड्डियों को मजबूत बनाता है। इसे अगर आप प्रेगनेंसी के समय खाएं तो आपके बच्चे की हड्डियों का विकास बहुत अच्छे से होता है। बड़े बच्चों को दोस्तों अगर आप इसे खिलाते हैं तो उनकी हड्डियां मजबूत होती हैं और बढ़ती उम्र में अगर आप इन्हें खाते हैं तो दोस्तों ये हड्डियों को मजबूत बनाते हैं और जोड़ों के दर्द, गठिया और ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी समस्याओं से आपका बचाव भी करते हैं। ऐसे में दोस्तों आप वंशलोचन को दूध में मिलाकर ज़रूर पिएं। इसके अलावा ये पित्त को शांत करने का काम करता है, यानी कि जब शरीर में पित्त की मात्रा बढ़ जाती है तो उसको ये कम करने का और शांत करने का काम करता है। दोस्तों वंशलोचन ठंडी तासीर वाला होता है, इसलिए जिन लोगों के हाथ पैर में जलन और हाथ में पसीने निकलते हैं उनके लिए दोस्तों वंशलोचन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। यह आपके शरीर में बढ़े हुए पित्त को शांत करता है और शरीर के बाकी दोष जैसे कि वात, पित्त और कफ में संतुलन बनाने का भी काम करता है। इसके लिए दोस्तों आपको वंशलोचन को पानी के साथ नियमित रूप से सेवन करना चाहिए। वहीं अगर आपको पेट में सूजन की समस्या बनी रहती है तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। पेट में दोस्तों सूजन के पीछे कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि peptic ulcer, ulcerative colitis, Crohn रोग या फिर एक्सेट्रा।
इन सब में दोस्तों पेट का स्तर प्रभावित होने लगता है और पेट में सूजन आ जाती है। ऐसे में दोस्तों मुलेठी के साथ वंशलोचन लेने से आपको इन सभी परेशानियों में फ़ायदा मिलता है। दोस्तों छालों की समस्या भी आजकल कॉमन है। जिन लोगों को मुंह में छाले की समस्या हर कुछ दिन में हो जाती है, उन्हें वंशलोचन को शहद में मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। दरअसल दोस्तों मुंह के छाले पेट की गर्मी बढ़ जाने के कारण होने लगते हैं। साथ ही जिन लोगों का पित्त ज़्यादा होता है उन्हें भी ये परेशानी ज़्यादा होती है। तो वंशलोचन पेट की गर्मी को शांत करता है और शहद एक एंटीबैक्टीरियल गुण माउथ इन्फेक्शन को कम करता है और मुंह के छालों को ठीक करने में आपको मदद करता है। तो अगर आपको समय-समय पर मुंह के छाले होते रहते हैं तो आपको वंशलोचन को घर में लाकर रख लेना चाहिए और इसका समय-समय पर प्रयोग करते रहना चाहिए। दोस्तों वंशलोचन का प्रयोग शरीर को डिटॉक्स करने के लिए भी किया जाता है। दोस्तों ये शरीर को डिटॉक्स करता है और शरीर के सभी अंगों के कामकाज को बेहतर बनाने में आपकी मदद भी करता है। शरीर में दोस्तों जो भी विषाक्त पदार्थ होते हैं ये उनको दूर करता है, आपके आंतों की सफाई करता है। इसके अलावा दोस्तों वंशलोचन मेटाबॉलिज्म को तेज़ करने में भी आपकी मदद करता है, जो कि खाना पीने के फंक्शन को सही करने में मदद करते हैं और आपका खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो पाता है। दोस्तों अगर बालों की समस्या आपको बनी रहती है तो वहाँ पर भी आप वंशलोचन का प्रयोग कर सकते हैं। वंशलोचन बालों के विकास को प्रोत्साहित करता है और बालों को मजबूत करता है। ये प्रभाव इसमें प्राकृतिक सिलिका सामग्री के कारण होता है। इसमें मौजूद सिलिका दोस्तों बालों को पतला होने और बालों को झड़ने से रोकता है। इसका रेगुलर सेवन करने से स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन सही रहता है और बालों की जड़ें मजबूत रहती हैं और आपके बाल तेज़ी से बढ़ते रहते हैं। तो बालों की समस्याएं भी अगर आपको बनी रहती हैं और आप कई सारे प्रोडक्ट को ट्राई कर चुके हैं तो आपको वंशलोचन का प्रयोग भी एक बार करना चाहिए। एसिडिटी की समस्या में भी वंशलोचन का प्रयोग आमतौर पर किया जाता है। एसिडिटी पेट में ज़्यादा एसिड प्रोडक्शन होने की वजह से होता है। ऐसे में वंशलोचन आपकी काफ़ी मदद कर सकता है। सुबह खाली पेट वंशलोचन का सेवन करने से एसिडिटी की समस्या को कम किया जा सकता है। साथ ही जिन लोगों को कब्ज़ की दिक्कत होती है उन लोगों के लिए भी वंशलोचन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ऐसे में अगर आपको एसिडिटी की या कब्ज़ की समस्या बनी रहती है तो आपको वंशलोचन का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों अक्सर हम देखते हैं कि बच्चों को मिट्टी खाने की आदत होती है और आसानी से दोस्तों ये आदत जाती नहीं है। ऐसे में इस आदत को दूर करने में वंशलोचन आपकी मदद कर सकता है। दोस्तों बच्चों की मिट्टी खाने की आदत छुड़ाने के लिए वंशलोचन को आपको पीस लेना होता है और शहद में मिलाकर इसकी गोलियां बना लेना है। इसके बाद दोस्तों इन गोलियों को आपको बच्चों को देना है। इससे बच्चों में दोस्तों कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी और मिट्टी खाने की उनकी आदत भी चली जाती है। तो बच्चों की परेशानी को या आदत को छुड़ाने के लिए भी आप वंशलोचन का प्रयोग कर सकते हैं। वहीं अगर हम महिलाओं की बात करें तो वंशलोचन महिलाओं के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है।
ये पीरियड्स के क्रैम्प को कम करने में मदद करता है और शरीर में खून की कमी नहीं होने देता है। साथ ही जिन महिलाओं में आयरन की कमी होती है उनके लिए भी वंशलोचन बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये उन्हें एनीमिया के लक्षण को कम करने में मदद करता है। तो महिलाओं को भी दोस्तों वंशलोचन का प्रयोग करना ही चाहिए। इसके कुछ और फ़ायदों की अगर हम बात करें तो ये आपके चेहरे की रंगत निखारने का काम करता है और आपको गोरा होने में भी मदद करता है। दरअसल ऐसा कहा जाता है कि प्रेगनेंसी में जो महिलाएं वंशलोचन लेती हैं उनके बच्चे सुंदर होते हैं। इसके अलावा वंशलोचन खून साफ करने में मदद करता है, जिससे कील मुहासों से आपको छुटकारा मिलता है और रंगत भी साफ होती है। वंशलोचन लेने से पहले आप अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर से इस बारे में बात कर सकते हैं, जैसे कि शिशु को आप उनके शरीर के वजन के अनुसार यानी 10 मिलीग्राम इसे दे सकते हैं। बच्चे 125 से 500 मिलीग्राम तक या फिर वयस्कों को दोस्तों आप 250 से 500 मिलीग्राम और गर्भावस्था में 125 से 250 मिलीग्राम दिन में दो बार आप इसे दे सकते हैं। लेकिन अगर आप ऑलरेडी कोई रेगुलर दवा ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर से ही पूछकर इसका सेवन करना शुरू करें। दोस्तों जैसा कि हमने इस आपको पहले भी बताया कि इसकी तासीर ठंडी होती है। ऐसे में अगर आपको किसी भी तरीके की परेशानी पहले से बनी हुई है, आप उसका ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो डॉक्टर से या किसी आयुर्वेदाचार्य से पूछकर ही इसका प्रयोग शुरू करें, क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है जो कि आपके शरीर पर एक अनुकूल प्रभाव भी डाल सकती है। दोस्तों अक्सर जो लोगों को परेशानी आती है वंशलोचन को ख़रीदने में वो यह होता है कि इसकी पहचान कैसे करें। दोस्तों आजकल कई सारी कंपनियां वंशलोचन को पाउडर के फॉर्म में बनाकर बेचती हैं। ऐसे में अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो बेहतर यही होगा कि आप इसे टुकड़ों के फॉर्म में ही ख़रीदें। कुछ लोग दोस्तों इसे मशीन में बनाने का काम भी करते हैं, जिसकी पहचान कर पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो बेहतर यही होगा कि आप किसी भरोसेमंद पंसारी की दुकान से ही इसे खरीदें। इसकी पहचान के लिए आप वंशलोचन के एक टुकड़े को किसी चिमटी से पकड़कर आग में तपा सकते हैं। इसके बाद आपको गौर करना चाहिए कि असली वंशलोचन के रंग में किसी भी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होता है, जबकि नकली पदार्थ से बना वंशलोचन काला पड़ने लगता है या उसका रंग बदलने लगता है। तो इस तरह से अगर आप वंशलोचन को बाहर से खरीद कर लाते हैं तो आप खुद से इसकी पहचान कर सकते हैं। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसी ही और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल knowledge sathi को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो के बारे में जानकारी मिल सके। वीडियो में आप सभी अंत तक हमारे साथ जुड़े रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।